Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फोर पीसेस पेटीकोट की pattern making and stitching हम करके देखेंगे प्रैक्टिकली। सबसे पहले मैंने लिया है ये पेपर स्केल, जिसमें इंचेस एंड सेंटीमीटर्स दोनों में मेजरमेंट्स हैं। One four scale, one six scale, अलग अलग साइज में स्केल्स हैं। जब भी हम कोई छोटे साइज में चीज़ें मेजर करते हैं या कोई drafting करते हैं तो उसके लिए हमें इस स्केल की नीड होगी। अब यहाँ पे पेटीकोट का मेजरमेंट के लिए हमें दो चीज़ों के मेजरमेंट की नीड है। सबसे पहले हमने लिया length and hip, length hundred centimetre, hip ninety six centimetre. तो जैसा कि मैंने आपको व्हाइट बोर्ड पर सिखाया था, हम सेम उसी प्रोसेस से करेंगे, बट हम पेपर पे करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लाइन खींच ली है, स्ट्रेट लाइन हम ड्रॉ करेंगे। तो जो ये लाइन है full length minus belt width plus 2.5 centimetre for bottom folding, ये हमने ले ली। अब हमने लिया अपर पार्ट जो कि है वन फोर्थ हिप। तो ये यहाँ पे हम लिखेंगे full length minus belt width plus 2.5 centimetre. अब हम नीचे की साइड में बॉटम के लिए करेंगे, लाइन ड्रॉ कर ली हमने। यहाँ पे बॉटम फोल्डिंग वाली लाइन पे भी 2.5 सेंटीमीटर ड्रॉ कर लिया है। ये जो ड्रॉ किया हमने लाइंस दोनों, ये किए हैं हाफ हिप पे। अब हम इन दोनों लाइंस को मिला देंगे। यहाँ पे हम बॉटम पे शेप दे देंगे, थोड़ा सा कर्व कर देंगे। कर्व हमने कर दिया है। अगर आपको यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मेरी दूसरी वीडियो जाके कर सकते हैं, मैंने और अच्छे से डिटेल में समझाया है। अब हम डालेंगे डार्ट। तो डार्ट के लिए हम लेंगे one eighth hip length and दोनों साइड पे one point two five, one point two five पे हम मार्क करेंगे एंड डार्ट बना देंगे, नीचे वाले पॉइंट से मिला देंगे। हमने यहाँ पे प्लैकेट ओपनिंग के लिए भी वन एट्थ हिप ले लिया, कट इनटू फोर पीसेस यहाँ पे हमने लिख लिया है। अब हम ड्रॉ करेंगे बेल्ट। तो यहाँ पे हमने क्या किया, ड्रॉ कर लिया है बेल्ट। बेल्ट लेंगे हम full hip minus six centimetre and eight centimetre, eight centimetre हम इसकी हाइट रखेंगे, क्योंकि फोर फोर सेंटीमीटर की हमने बेल्ट ली है। सेंटर से हम फोल्डिंग का मार्क ले लेंगे। सो लेंथ हो गई हमारी full hip minus six centimetre for dart opening and centre पे हमारी फोर फोर साइड से आ जाएगा, तो एट सेंटीमीटर को फोर साइड हमारी एक बेल्ट की विड्थ निकल आएगी। ये जो हम पेटीकोट कट करेंगे लेंथ वाइज स्क्रीन पे कट करेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस पैटर्न को कट करके निकाल लेंगे। तो जो हमने ड्रॉ किया है पैटर्न उसको हम कर लेंगे कट। सबसे पहले हम बेल्ट को कट कर रहे हैं।
बेल्ट का पैटर्न हम निकाल के कट कर लेंगे। अब इसके बाद में हम इसको फोल्ड कर लेंगे। देखिए तो जो फोर सेंटीमीटर हमारा फोल्ड होके एक साइड से आ जाएगा। वैसे आपको पैटर्न को स्ट्रेट रखना है और गारमेंट को फोल्ड करना है। अब हम क्या करेंगे, इसके अपर जो कली ही कली थी, हम ये कलीज को कट कर लेंगे। यहाँ पे हम नॉच लगा लेंगे जहाँ पे प्लैकेट ओपनिंग होती है। जो छोटा सा कट लगाते हैं इसको हम नॉच बोलते हैं। तो यहाँ पे हम नॉच लगा लेंगे, नॉच इसको फिर मार्क कर देंगे cutting करते टाइम। ये हम नीचे की बॉटम शेप भी कट कर लेंगे। तो ये हमारा पैटर्न हो गया रेडी, बेल्ट और कलियों का पैटर्न हो गया रेडी। अब हम क्या करेंगे, फैब्रिक लेंगे, फैब्रिक को बिछाएंगे। बिछाने के बाद में हम इसको करेंगे डबल फोल्ड। तो डबल फोल्ड करके जैसे कि लेंथ वाइज ड्रॉ किया हुआ था और सेल्वेज आप देख सकते हैं लेंथ में ही रखी है। यहाँ पे हमने किया मार्क, तो पैटर्न के चारों साइड पे हम मार्क कर देंगे और सेम ही हम इसको प्लेस करेंगे दूसरी साइड से उल्टा करके, क्योंकि ये जो रेक्टेंगल है इसमें निकल आएगा हमारा दोनों पैटर्न। अब हमने मार्क कर लिया। यहाँ पे हमने नॉच जो थी लगाई थी प्लैकेट ओपनिंग के लिए वो भी मार्क कर दी, डार्ट के लिए भी मार्क कर दिया। मार्क करने के बाद में हम इसको कर लेंगे कट। तो हम ये कली कट करना स्टार्ट कर देंगे। सेंटर से कट कर देंगे इसको। एंड यहाँ पे हमने जो फोल्ड किया हुआ था फोल्ड से कट कर लेंगे, क्योंकि हमें इसको चार पीसेस में करना है। अब हम यहाँ पे इसकी बॉटम की शेप दे देंगे।
जो कर्व किया था हल्का सा, यहाँ पे हमने मार्क कर लिया नॉच प्लैकेट ओपनिंग के लिए, आई मीन कट कर लिया है। तो डार्ट एंड प्लैकेट के लिए दोनों साइड पे नॉच लगा दी, जैसे हमने पैटर्न में लगाई थी वैसे हमने फैब्रिक में लगा दी है। यहाँ पर हमने डार्ट के लिए मार्क कर लिया। अब हम क्या करेंगे, ये चारों पार्ट्स को अलग कर लेंगे। तो ये देखिए चारों पार्ट्स इक्वल हो गए हैं हमारे। दोनों को एक दूसरे पे रख के देखेंगे, एक दूसरे के सामने रख देंगे हम ऐसे। अब हम कट करेंगे बेल्ट। तो बेल्ट को मार्क करके कट कर लेंगे। ये हमारी बेल्ट भी कट होके रेडी हो गई है। अब हम पैनल्स को लेंगे एंड दोनों साइड के सेंटर्स को मिला के स्टिच कर देंगे। जो स्ट्रेट साइड आ रही थी वो दोनों की स्ट्रेट साइड को लेके स्टिच करेंगे साथ में रख के। वैसे मैं हाथ से इसलिए स्टिच करके दिखा रही हूँ कि छोटा है तो हैंड से ज़्यादा क्लियर होगा, बाकी आप जब बड़ा गारमेंट बनाओगे तो मशीन से स्टिच करना। तो ये देखिए दोनों साइड पे स्टिच कर दिया है। अब हमारे दोनों पैनल्स हो गए हैं रेडी। अब हम डार्ट्स डालेंगे। तो नीचे से पॉइंटेड आ रही है एंड ऊपर जाके थोड़ी सी ब्रॉड हो गई है। ये ऐसे करके हम कर देंगे पूरी डार्ट को स्टिच। तो डार्ट डल के हमारी हो गई रेडी। ये देखिए दोनों साइड पे सेम डार्ट डाल देंगे, जो हमने मार्क की थी उसको स्टिच कर दिया। ऐसे करके हमारी चारों डार्ट्स हो गई है रेडी। अब हमने क्या किया, दोनों की पैनल्स को साथ में रखा एंड साइड स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। तो साइड को स्टिच करेंगे। पूरी स्टिच करने के बाद में दूसरी साइड पे हमने यहाँ पे प्लेकेट का मार्क जो लगाया हुआ था उसका छोड़ा और उसके बाद में हमने स्टिच करना स्टार्ट कर दिया। तो प्लेकेट ओपनिंग वाले एरिया को छोड़ के हम पूरा स्ट्रेट स्टिच कर देंगे। अब हम प्लेकेट को फिनिश करेंगे। प्लेकेट को आप ऐसे भी फोल्ड कर सकते हो या फिर आप अलग से फैब्रिक लगा के प्रॉपर प्लेकेट भी बना सकते हो। तो हमने प्लेकेट को कर दिया फिनिश।
हमने इसको सीधा किया, ये देखिए। अब हम लगाएंगे बेल्ट। बेल्ट का फैब्रिक ले लिया हमने, इसकी हम फिनिशिंग करेंगे। तो बेल्ट की हम साइड्स फिनिशिंग कर लेंगे, पहले स्टिच कर देंगे दोनों साइड पे। अब हम अटैच करना स्टार्ट करेंगे। तो सीधी साइड से हम अटैच करना शुरू करेंगे। पूरी बेल्ट को हम स्टिच कर लेंगे। एक एंड से दूसरे एंड तक स्टिच करके लाके रख देंगे। अब क्या करेंगे, हम बाहर की साइड से फिर अंदर की साइड में ले जाके फिनिशिंग कर देंगे। तो यहाँ पे भी हम स्टिच कर देंगे। ये देखिए, आपको थ्रेड भी थोड़ा सा अलग ही लग रहा है क्योंकि मेरे पास सेम कलर का अवेलेबल नहीं था एंड मुझे लग रही थी ठंड तो मैं लेने नहीं गई। आप थोड़ा सा टॉलरेट कर लीजिए, बाकी आप मैचिंग के कलर के थ्रेड से बनाना। अब हम यहाँ पे बॉटम फोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए बॉटम भी फोल्ड हो गई है और ये हमारा पेटीकोट हो गया है रेडी। यहाँ पे हम हुकाई लगा देंगे प्लैकेट पे एंड ऊपर हम ड्रॉस्ट्रिंग दे देंगे। ये देखिए pattern making to stitching. I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि कैसे पैटर्न बनाते हैं, देन उसके बाद नेक्स्ट स्टिच कैसे करते हैं। मिलते हैं किसी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।